हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम central university common entrance test MSc mathematics की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा का लेक्चर नंबर थ्री स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले जो हम पढ़ चुके हैं वो थे हमारे पास डेफिनेशन ऑफ ग्रुप पढ़ चुके हैं, कैंसिलेशन लॉ या इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी जो कि ग्रुप होल्ड करता है वो हम देख चुके हैं, एंड कुछ solved एग्जाम्पल भी हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़े थे। प्रीवियस वीडियोज़ की लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वीडियो में हम कुछ थ्योरम्स पढ़ेंगे। थ्योरम थ्री जो है वो है हमारे पास cancellation law may not hold in a semi group. Friends, semi group क्या होता है ये हम प्रीवियस वीडियो में वैसे पढ़ चुके हैं, बट इस वीडियो में हम बता देते हैं। सेमी ग्रुप जो होता है, सेट जी जो होता है, एक set G with star operation के साथ सेमी ग्रुप होता है अगर वो क्लोजर प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहा है एंड एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, इन दो प्रॉपर्टीज को अगर वो होल्ड कर रहा है तो उस कंडीशन में हम कहते हैं कि जो सेट जी है वो एक सेमी ग्रुप है। सेमी ग्रुप, मोनोइड और ग्रुपॉइड क्या होता है इसकी डेफिनेशन हमने अपनी पुरानी वीडियो में पढ़ी थी, या फर्स्ट वीडियो में हमने ये सब पढ़ा था। तो हमारे पास थ्योरम थ्री है, cancellation law may not hold in the semi group, in a semi group. तो इसको हम प्रूफ करते हैं। इसको प्रूफ करने के लिए हम सिंपली एक एग्जांपल ले लेते हैं, उससे हम शो कर देंगे कि इसमें सेमी ग्रुप कैंसिलेशन जो है वो, कैंसिलेशन लॉ जो है वो होल्ड नहीं कर रहा। तो उसकी consider M is a set of two cross two matrix. जो हमने एक सेट ले लिया एम जो कि टू क्रॉस टू मैट्रिक्स का है, over integer under the matrix multiplication, matrix multiplication के अंदर इफ वी टेक ए बराबर हम ये ले लें one zero zero one, B बराबर ले लें zero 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 two and C बराबर ले लें जीरो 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 थ्री। तो उस कंडीशन में अगर हम देखें ए बी, ए बी क्या होगा हमारे पास, ये है हमारे पास one zero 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 multiply zero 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 two. तो अगर मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास इसका, इस रो का मल्टीप्लाई इस कॉलम से जीरो, इसका इससे तो जीरो, इसका इससे जीरो एंड जीरो। इसी तरह से जब हम ये करेंगे one zero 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 and zero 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 three, तो भी हमारे पास जीरो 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 आएगा। ये हमारे पास चूँकि इन दोनों का मल्टीप्लाई अगर हम देखें तो सेम है, यानी ए बी बराबर ए सी आ रहा है। दोनों का मल्टीप्लाई जो है वो दोनों मैट्रिक्स का ए और बी का मल्टीप्लाई एंड ए और सी का मल्टीप्लाई जो है वो सेम आ रहा है। बट अगर हम देखें बी और जो सी जो है वो दोनों इक्वल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे टू है और यहाँ पे थ्री है, तो ये दोनों इक्वल नहीं है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ए बी बराबर ए सी हो भले ही एक सेमी ग्रुप जी में, तो वो उसके लिए कैंसिलेशन लॉ होल्ड नहीं करेगा। अगर कैंसिलेशन लॉ होल्ड नहीं करेगा तो हम वहाँ से कह सकते हैं वो ग्रुप भी नहीं होगा। तो बेसिकली जो एम जो होता है टू क्रॉस टू मैट्रिक्स का जो सेट होता है वो एक ग्रुप नहीं होता है।
ये हो गया हमारे पास। तो यहाँ अब नेक्स्ट थ्योरम है हमारे पास theorem number four. Theorem number four क्या कहती है? A finite semi group in which cancellation law is hold is a group. जो हमने अभी जो बात की थी, कोई एक सेमी ग्रुप है, फाइनाइट सेमी ग्रुप है, उसमें कैंसिलेशन लॉ होल्ड कर रहा है तो वो एक ग्रुप होगा। अब हमें ये प्रूफ करना है। तो इसको प्रूव करने के लिए फ्रेंड्स हमारे पास ये सेमी ग्रुप तो है, यानी कि इसमें क्लोजर और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है। अब हमें सिर्फ शो करना है कि इसमें इनवर्स एलिमेंट है और आइडेंटिटी एलिमेंट है। तो इसके लिए लेट जी बराबर A one A two A dot dot A N be a finite semi group, यानी जी हमने finite semi group semi group ले लिया। In which cancellation law hold, यानी कैंसिलेशन लॉ जो है, कैंसिलेशन लॉ क्या है, अगर ए बी बराबर ए सी है तो बी बराबर सी एंड ए बी बराबर सॉरी बी ए बराबर सी ए है तो बी बराबर सी। ये हमारे पास लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ और ये होता है हमारे पास राइट कैंसिलेशन लॉ। तो ये left and right cancellation law हमारे पास होते हैं। ये हो गए हमारे पास। अब हमारे पास ये ले लिया, हमारे पास इनमें दोनों कैंसिलेशन लॉ होल्ड कर रहे हैं। तो उस कंडीशन में हम क्लोजर प्रॉपर्टी से क्लोजर प्रॉपर्टी से क्या कर रहे हैं, अगर हम इसमें ए वन का मल्टीप्लाई एक कोई कोई भी एलिमेंट उसका जी का, उससे अगर हम हर एलिमेंट का मल्टीप्लाई कर दें तो ए डॉट ए वन बराबर A A dot A two dot dot A dot A N are all in G, या हम यहाँ पर कहें ए आई ए आई ए आई, कोई एक भी एलिमेंट ले लिया, एक एलिमेंट उसका हमने सब में ले मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये जो एलिमेंट होंगे ये सभी भी जी में होंगे। अब हमने सब और ये अलग अलग होंगे, अलग अलग क्यों होंगे इसके, सपोज हमने ले लिया इसके, इसको प्रूव करने के लिए सपोज हमने कर लिया कि इनमें से दो एलिमेंट जो हैं वो इक्वल हैं। हमने सपोज कर लिया कि दो एलिमेंट जो हैं वो इक्वल हैं, तो हमने ये सपोज करके चल रहे हैं कि दो एलिमेंट इक्वल हैं, तो इसलिए ले लिया हमने A A I and A I J, A का मल्टीप्लाई करें तो A A I and A I J, A sorry A A J जो है वो सेम है for I not equal to J, कोई I not equal to J के लिए ये सेम है। देन ए आई बराबर ए जे, क्योंकि ये हमारे पास कैंसिलेशन लॉ होल्ड कर रहा है तो ए से ए कट जाएगा, ये होगा ए आई बराबर ए जे। बट हमने क्या लिया था, A I not equal to A J as I not equal to J. Basically हम क्या लेके चले थे इसके कि A one A two dot dot, यहाँ पे ए आई भी होगा, कहीं ए जे भी होगा और ए एन तक, ये सारे एलिमेंट थे जो कि अलग अलग थे। हमने A I not equal to A J के लिए लेके चले थे और हमने इसमें ए का मल्टीप्लाई किया था जो कि इन्हीं किसी में से एक पॉइंट है, इन्हीं का एक पॉइंट है। जब हमने देखा कि A I dot A J जो है हमारे पास, अब हमने देखा कि ये सेम नहीं हो सकते, हमने सपोज किया कि चलो सेम है, तो सेम होने पर हमने सपोज कर लिया ये इक्वल है, बट कैंसिलेशन लॉ से हमारे पास क्या आ गया, A I equal to N A J, यानी कि इसमें भी हमारे पास दो एलिमेंट सेम होने चाहिए। बट हम पहले लेके चले कि इसमें एन एलिमेंट है जो कि डिस्टिंक्ट एलिमेंट है।
हेंस नो टू एलिमेंट, ये जो A A one, A A two dot dot A A N जो है वो इक्वल नहीं हो सकते। और इन ये, ये जो है वो एन नंबर में है। टोटल इनका नंबर क्या है, एन नंबर है, क्योंकि ऑर्डर ऑफ जी जो है वो एन है, ये भी टोटल एन है। Now if B belongs to G be any element then, अब हमने सपोज कर लिया कि बी जो है एक एलिमेंट है जी का, तो उस कंडीशन में बी जो है बी को इस फॉर्म में लिखा जा सकता है ए डॉट ए आई, क्योंकि हर ये जो एलिमेंट थे A A one sorry A one A two जो हम लेके चले थे, ये वाले एलिमेंट, ये सभी डिस्ट्रिक्ट थे, इनमें से हमने एक बी को ले लिया, ये कोई एलिमेंट होगा बी। अब हम कह रहे हैं कि बी को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं ए डॉट ए आई, यानी किसी म-, आई के मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई की फॉर्म में ए से जब हम कोई एलिमेंट कर रहे हो तो बी भी एक एलिमेंट, जो पहले जो एलिमेंट था वो इस, इस फॉर्म में भी बनेगा, यानी ए का मल्टीप्लाई करने पे भी उसका एक फॉर्म आ रहा होगा। तो हमने ले लिया A dot A I for some I. For A B belongs to G, these equation, the equation A X बराबर बी हैज अ सॉल्यूशन। ये हमने जो प-, पहले थ्योरम पढ़ी थी वो थ्योरम क्या थी, a non empty set G together with a binary operation dot is a group if and only if, जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ी थी। प्रीवियस वीडियो की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ए डॉट बी सी बराबर ए बी सी, ये तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी थी। सेकंड कंडीशन जो थी for any A B belongs to G, the equation A X बराबर बी एंड वाई ए बराबर B have solution in G. ये हमने थ्योरम्स पढ़ी थी। इस थ्योरम की हेल्प से हम यहाँ पे कह रहे हैं for A B belongs to G the equation A X बराबर बी हैज़ अ सॉल्यूशन। ये सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा। सॉल्यूशन जो क्या है वो एक्स बराबर ए वन इन जी, क्योंकि ए बराबर एक्स बराबर ए आई जो है वो हमने एक सॉल्यूशन ले लिया in G. Similarly the equation Y A बराबर B will have a solution in G, तो वाई ए बराबर बी भी जो है वो इसका एक सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा। G being a semi group, जो जी जो है वो सेमी ग्रुप है, तो सेमी ग्रुप है तो ये सेमी ग्रुप तो है ही, यहाँ से हम सेमी ग्रुप है और साथ में ये दोनों कंडीशंस के लिए सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहा है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि जी जो है वो एक ग्रुप होगा, क्योंकि इसमें हमने देखा था इस थ्योरम को हमने प्रीवियस वीडियो में जब प्रूव किया था उसमें हमने identity element and inverse element exist कराए थे, और यहाँ पे हमने जब ये इस थ्योरम की कंडीशन में ला के हमने शो, शो कर दिया कि जी जो होगा वो एक ग्रुप होगा। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स लेते हैं। प्रॉब्लम वन जो है वो है हमारे पास, if G is a finite group of order n then show that for a belongs to G there exist some positive integer r. जो आर जो है वो लेस देन एन, वन से बड़ा और लेस देन आर जो है less than equal to one and greater than, sorry r जो है greater than equal to one and less than equal to n है, सच दैट ए आर बराबर a to the power r बराबर ई। यानी कि हमारे पास कोई एक एलिमेंट है तो उसके लिए एक ना एक हमारे पास नेचुरल नंबर्स मिल जाएगा जिसके लिए ए आर बराबर ई होगा और आर की वैल्यू वन से और एन के बीच में कुछ भी हो सकती है।
तो इसको हम प्रूव करते हैं। सिंस ऑर्डर ऑफ जी जो है वो हमने एन लिया, क्योंकि फाइनाइट ऑर्डर का लिया है, finite order G has N element, तो जी के जो होंगे एन एलिमेंट होंगे। तो जी के एलिमेंट को हम किस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, let A belongs to G be any element, then by closure property से अगर ए डॉट ए मल्टीप्लाई करें तो वो भी जी मानना चाहिए, A dot A dot A multiply करें तो वो भी जी मानना चाहिए। इस प्रॉपर्टी से A, A square A cube dot dot A N all belong to G. अब हमारे पास यहाँ से कंसिडर कर लिया हमने E A A square dot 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 A N, ये हमारे पास एन एलिमेंट एग्जिस्ट कर लिए। बट ये जो हम देखें तो ये हमारे पास यहाँ तक तो एन एलिमेंट और एक एन प्लस वन, ये एन प्लस वन एलिमेंट है, but N plus one element तो है ही हो ही नहीं सकते क्योंकि हमारे पास ऑर्डर ऑफ जी बराबर क्या है, एन है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं इनमें से कोई दो एलिमेंट जो होंगे वो इक्वल होंगे। तो सपोज कर लिया हमने ए आई बराबर ए जे, जहाँ पे हमने ले लिया कि जे जो है ग्रेटर देन आई है, सॉरी आई जो है वो ग्रेटर देन जे है, हमने ले लिया आई जो है ग्रेटर देन जे है, तो A I equal to A J होंगे। तो यहाँ से हमने दोनों तरफ हमने A to the power minus J, क्योंकि ए जे बिलोंग्स टू जी कर रहा है तो इसका मतलब उनका इसका inverse element A minus J जो है वो भी बिलोंग्स टू जी करेगा। तो A I dot A inverse J, तो ये हो गया ए जे और A to the power minus J, तो ये तो हमारे पास ई हो गया, ए आई ए जे बराबर ई। अब यहाँ पे देखें हम ए चूँकि बेस सेम है तो A I minus J equal to E, but अगर हम देखें आई माइनस जे, जो कि आई जो हमने ग्रेटर देन जी लिया, यानी आई जे आई माइनस जे जो है वो ग्रेटर देन इक्वल टू वन है। अब चूँकि आई और जे की वैल्यू दोनों की वैल्यू आई और जे की वैल्यू एन से छोटी थी, इसमें एन से छोटी थी, तो यहाँ से हम कहेंगे ये जो वैल्यू है वो वन से तो बड़ी होगी लेकिन एन से छोटी होगी। तो इसको हम अगर हम आर दे दें तो A to the power R बराबर E, where R is the less than and less than N and positive. तो यहाँ से हो गया हमारे पास जो ये एक एलिमेंट आर नंबर मिल जाएगा जिसके लिए A to the power R बराबर ई एग्जिस्ट कर रहा होगा। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास प्रॉब्लम जो है, नेक्स्ट प्रॉब्लम वो है so that a finite semi group is abelian group in which cross cancellation law hold. जैसे हमने लास्ट वीडियो में जो पढ़ा था, हमने उसमें बोला था कि हम आगे देखेंगे कि अगर क्रॉस कैंसिलेशन लॉ होल्ड कर रहा है तो उस कंडीशन में वो ग्रुप जो होगा वो abelian group होगा। अब हमें इसमें शो करना है कि एक सेमी ग्रुप है वो abelian group होगा अगर उसमें क्रॉस कैंसिलेशन लॉ होल्ड कर रहा होगा। तो let G be a given finite semi group. हमने इसमें सपोज कर लिया कि जी जो है वो गिवन फाइनाइट सेमी ग्रुप है, सेमी ग्रुप है यानी कि closure and associative property hold कर रहा है। Then A B belongs to G be any element since G is a semi group, तो सी जो है एलिमेंट जी सेमी ग्रुप है तो उसमें एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड कर रही होगी। तो ये हो गया हमारे पास ए डॉट बी, दो, ये दो एलिमेंट है, ए डॉट बी ए, क्योंकि एक ग्रुप जी के मल्टीप्लाई क्लोजर प्रॉपर्टी है तो ए बी भी इसमें होगा, बी ए भी इसमें होगा, तो A B A dot B A बराबर ए बी डॉट ए। तो यहाँ पर हमारे, हमने यहाँ पे क्रॉस कैंसिलेशन लॉ लगा दिया, क्योंकि हमने कहा क्रॉस कैंसिलेशन लॉ होल्ड कर रहा है, तो ए से हमने इस ए को काट दिया, यानी लेफ्ट वाले ए से राइट वाले ए को काट दिया, तो क्रॉस कैंसिलेशन लॉ हो गया। ए से ए को काटते ए बी बर, बी ए बराबर ए बी, जो कि इम्प्लाई कर रहा है कि ये हमारे पास abelian प्रॉपर्टी है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है, तो ये abelian group है। उसके बाद थर्ड प्रॉपर्टी है, वो है हमारे पास if G is a group in which A B बराबर I, A B to power I बराबर A I B I four three consecutive integers, यानी तीन लगातार इंटीजर्स के लिए ये कंडीशंस होल्ड कर रही है, तो उस कंडीशंस में जो जी जो होगा वो abelian group होगा। तो इसको हम प्रूव करते हैं। तो इसके लिए हमने लेट सपोज कर लिया कि एन, एन प्लस वन और एन प्लस टू, ये तीन ऐसे नंबर हैं जिनके लिए ये प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है। तो हमने ये जब प्रॉपर्टी होल्ड करी है तो वहाँ से ए बी की पावर एन को लिख सकते हैं A N dot B N, A, A dot B की पावर एन प्लस वन को लिख सकते हैं A N plus one dot B N plus one, A dot B की पावर एन प्लस वन टू को लिख सकते हैं A to power N plus two B to power N plus two, ये हम यहाँ पे लिख सकते हैं। अब अगर, अगर हम देखें ए बी की power N plus one, N plus two को हम लिखना चाहें, ए बी की पावर एन प्लस टू को क्या लिख सकते हैं, A B dot A B की पावर एन प्लस वन। अब ये हमारा हमने लिख दिया, तो यहाँ से अगर हम देखें यहाँ से, तो यहाँ से इस कंडीशंस की हेल्प से, इस कंडीशन की हेल्प से इसको लिख सकते हैं ए बी तो ये बाहर रहा, A N plus one and B N plus one, ये आ गया हमारे पास। तो ये हो गया हमारे पास A B A N plus one dot B N plus one. तो यहाँ से बट ये क्या है हमारे पास, ये टर्म क्या है, ये इसके इक्वल है A N plus two dot B N plus two, ये, ये जो है इसके इक्वल है। तो ये हो गया हमारे पास A dot B dot A N plus one dot B N plus one बराबर A N plus one dot B N plus two. अब हम कैंसिलेशन लॉ लगा रहे हैं तो इधर, इधर पावर ए कट जाएगी ओनली, यानी ए इनवर्स के एडजस्ट करेंगे, ए इनवर्स का करेंगे तो हमारे पास ए कट जाएगा B A to the power N plus one. और इधर देखें तो हम B to the power minus N plus one करेंगे, तो mine B to the power N plus one एक एलिमेंट है, तो बी टू द पावर इसका इनवर्स जो होगा minus B to the power N plus one वो भी इसी में होगा। तो इस जगह को इस पर अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे N plus two minus N plus one यानी कि ओनली बी बच गया, यानी वन बच जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ बी टू द पावर है, यहाँ पे बी टू द पावर ये आएगा, तो ये हो गया हमारे पास बी। तो ये हो गया A B dot A to the power N plus one बराबर ए डॉट ए की power N plus one dot B. ये हमारे पास इक्वेशन फर्स्ट हमने दे दी।
तो ये हमारे पास इक्वेशन फर्स्ट आ चुकी है। अब सेकंड हम क्या कर रहे हैं, ए बी की पावर एन प्लस वन को क्या लिख सकते हैं, A B dot A B की पावर एन, या इसको लिख सकते हैं हम ए की power n plus one B की पावर एन प्लस वन, क्योंकि ये ए बी की पावर एन प्लस वन जो इसके इक्वल था इस इक्वेशन से। अब ये हमारे पास आ गया, तो यहाँ से हम देखें ए बी, ए की पावर एन बी की पावर एन बराबर A N plus one B N plus one. जो सिमिलरली इधर हमने लेफ्ट कैंसिल जो कैंसिलेशन लॉ लगाए थे उन्हीं की हेल्प से, उन्हीं की तरह से ये हो गया बी की power A N B dot A N A की पावर एन ए की पावर एन डॉट बी। तो ये कैंसिलेशन लॉ से हो गया हमारे पास। अब हम यहाँ पर अगर देखें बी डॉट ए की पावर एन बराबर ए एन डॉट बी, और ये फर्स्ट, ये फर्स्ट कंडीशन थी, और सेकंड कंडीशन क्या आई थी, अगर इसमें हम सॉरी हाँ ये तो हमारे पास ये कंडीशन आई थी, इसमें अगर हम राइट हैंड साइड में ए का मल्टीप्लाई कर लें तो ये हो गया A sorry B A to the power N plus one और ए एन बी और ए। अब यहाँ पे हम B A to the power N plus one B A to the power N plus one को क्या लिख सकते हैं, A N plus one dot B. तो ये लिख लिया हमने A N plus one dot B बराबर A N dot B dot A. फिर से हमने कैंसिलेशन लॉ लगाया तो एन पावर एन कट जाएगी, तो यानी कि यहाँ एन प्लस वन में से पावर एन चले जाएंगे तो पावर ओनली बची वन। तो ये हो गया हमारे पास। यहाँ से अगर पावर बची वन, या इसको हम लिख सकते हैं ए एन प्लस वन को यहाँ पर हमने लिखा है A N dot A dot B, A N dot B dot A, या ए एन से ए एन कट गया तो ये कैंसिलेशन लॉ लग गया हमारे पास, ए बी बराबर बी ए। तो ए बी बराबर बी ए क्या इम्प्लाई करता है कि जो सेट जो था वो जी जो था वो एक कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है, तो ये जी जो है abelian group होगा। ये हमारे पास यहाँ से प्रूफ हो गया। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉब्लम लेते हैं हम। Let G be a group and suppose there exist two relatively prime positive integer m and n such that a m b m बराबर b m a m and a to the power n b to the power n बराबर b to the power n a to the power n for all a b belongs to G. Then हमें शो करना है कि जी जो है वो एक abelian group है। अब ये हमें शो करना है, तो अब ये शो करने के लिए सिंस हमारे पास कंडीशन क्या है फ्रेंड्स, वो है एम और एन जो है वो रिलेटिवली प्राइम या को प्राइम नंबर्स हैं, यानी रिलेटिवली प्राइम या को प्राइम नंबर क्या होते हैं, ऐसे दो नंबर जिनका एच सी एफ जो है वो वन होता है, यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जिनका वन हो वो हमारे पास रिलेटिवली प्राइम नंबर्स या को प्राइम नंबर कहलाते हैं। तो यहाँ से हमारे पास जब उनका एच सी एफ बना है तो एच सी एफ को वन होने की कंडीशन में हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं दोनों एम और एन को M X plus N Y बराबर वन, जहाँ पे एक्स और वाई जो होंगे दो इंटीजर्स होंगे, इस फॉर्म में हम लिख सकते हैं। ये हम नंबर थ्योरी में पढ़ते हैं और ये हम नंबर थ्योरी में पढ़ते हैं। साथ ही अगर किसी को डाउट हो तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो या आप प्रूफ भी चेक कर सकते हो।
तो इस तरह से लिख सकते हैं। तो for any A B we have, तो ए और बी के लिए भी हम हमारे पास कंडीशन क्या होगी, A M dot B N, A M dot B N की पावर एम एक्स अगर हम करें कि पावर एम एक्स करें तो ये हो जाएगा ए एम बी एन और ये होगा A M B N dot dot A M B N कितने टाइम, एम एक्स टाइम, ये हो गया हमारे पास। अब यहाँ से हम क्या करें, ए एम को बाहर ले लिया, इधर बी एन को बाहर ले लिया, तो ये हो गया B N A M B N dot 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 B N, फिर यहाँ पे आ गया ए की power M dot dot B N A की पावर एम। अगर इसको देखें तो बी एन ए की पावर एम, फिर आएगा बी एन ए की पावर एम, बी एन ए की पावर एम लास्ट तक चलेगा, जो कि कितने टाइम होगा एम एक्स माइनस वन, क्योंकि एक टाइम यहाँ से माइनस हो गई, एक यहाँ से और यहाँ से मिला, दोनों से मिला के एक टाइम माइनस हो गए, तो ये होगा ए एम बी एक्स ए की पावर एम बी एन ए की power M M X minus one dot B X, ये हो गया। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए की power M B X sorry B N A to the power M की power M X dot B की पावर एन ए की power M minus one dot B की पावर एक्स, ये लिख सकते हैं हम यहाँ पे। तो ये हो जाएगा हमारे पास ए की पावर एम डॉट, इसको हमने क्या लिख लिया, A N sorry B N A की पावर एम को क्या लिख लिया, सी एम, ये हो गया हमारे पास। और ये हो गया हमारे पास बी की पावर एन ए की पावर एम का इनवर्स और बी एन, और ये हो गया हमारे पास। तो सी को क्या लिखा है हमने, सी को लिखा है बी एन ए की पावर एम की पावर एक्स जो है उसको हमने लिख लिया सी की power M, B N A की पावर एम की पावर एक्स को हमने सी की पावर एम लिख लिया। अब हम देखें तो A M C M, A M C M, basically इस कंडीशन को ए की पावर एम सी की पावर एम बराबर बी की पावर एम ए की पावर एम, इस कंडीशन को हमने अप्लाई किया यहाँ पे, तो ये हो गया हमारे पास सी की पावर एम डॉट ए की पावर एक्स, यानी जो हमारे पास एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड हो रही थी इनके लिए एम और एन के लिए, तो एम और एन जो है कोई प्राइम नंबर है, तो यहाँ पे हम आराम से रिप्लेस कर सकते हैं। ये हो गया सी की पावर एम ए की पावर एम, ये हो गया बी एन ए की power M inverse B X, तो ये हो गया हमारे पास। अब यहाँ पे हम देखें सी की पावर एम बी की पावर ए की पावर एम, अब चूंकि इनवर्स की कंडीशन से ये हो गया हमारे पास ए की पावर ए की power minus M and B की पावर माइनस एन और सी की पावर एंड बी की पावर एन है, ये ये हो गया हमारे पास बी की पावर एन सॉरी एन। अब ये देखें तो ए की पावर एम डॉट ए की पावर एम, ए की पावर एम यहाँ था और यहाँ से इनवर्स एडजस्ट कराया तो हमने ये हो गया ए की पावर एम और ए की पावर एम, इधर बी की पावर माइनस एन जब इस पर एडजस्ट कराया तो ये चेंज होकर आ जाएगा, क्योंकि ए बी इनवर्स बराबर बी इनवर्स ए इनवर्स होता है, कोई भी ग्रुप हो उसमें ये कंडीशन होल्ड होती है, तो इस कंडीशन की हेल्प से हमने ये प्रूव कर लिया। और ये B to the power N, अब यहाँ पे A to the power M A to the power minus M जो ये हो गया ई, और B to the power minus N B to the power N ये भी ई हो जाएगा, तो ये हो गया हमारे पास C to the power M, क्योंकि सी ये हो गया हमारे पास फाइनली।
C to the C to the power M dot E dot E, तो ये भी C to the power M होगा। ये हो गया हमारे पास। तो यहाँ से इसको लिख सकते हैं बी एन डॉट ए की पावर एक्स बराबर एम एक्स, ये हो गया। सिमिलरली इसी तरह से हम क्या लिख सकते हैं, ये हम क्या लेके चले थे, A M B to the power N बराबर एम एक्स, उसको क्या लिख दिया हमने, B N A to the power M and इसकी पावर एम एक्स, यानी इसको हमने इसको हमने कम्यूटेटिव शो कर दिया। अब यहाँ पे हम शो कर रहे हैं, इसी तरह से हम प्रूव कर सकते हैं ए की पावर एम बी एन की पावर एन वाई बराबर B to the power M A to the power M N Y. अब ये दोनों हमारे पास हो गया, यानी ये दोनों सेम है। अगर हम देखें तो फिर गिवन कंडीशन क्या थी हमारे पास, B to the power M A to the power N, ये हो गया, ये हो गया B to the power M A to the power N को अगर हम की power M X plus N Y को देखें तो, तो इसको क्या लिख सकते हैं, A to the power M B to the power N को क्या लिख सकते हैं, यहाँ से इसको लिख सकते हैं B to the power N A to the power M, क्योंकि इससे यहाँ लिख सकते हैं और इनकी पावर सेम ही है M X plus N Y, तो ये हो गया हमारे पास। अब यहाँ पे क्यों M X plus N Y बराबर क्या था, वन था, तो ये हो गया A to the power M B to the power N बराबर B to the power N A to the power M for all A B belongs to G. जब ये हो गया तो अब हम ले रहे हैं ए बी, तो ए बी को क्या लिख सकते हैं, A to the power M X plus N Y, क्योंकि M X plus N Y बराबर वन था, B to the power M X plus N Y बराबर वन था, तो ये हो गया A to the power M X dot A to the power N Y dot A to the B to the power M X dot B to the power N Y. Basically ये जो टर्म है ए टू द पावर एम, कोई भी नंबर हो, नंबर हो, कोई भी नंबर हो, जैसे सी का नंबर आर प्लस एन, तो सी की power R dot C to the power N इस तरह से लिख सकते हैं। तो इसी कंडीशन को होल्ड करके हमने यहाँ पे ये पुट कर दिया, तो ये होगा ए एम एक्स। अब यहाँ पे हमने क्या किया, डी, डी जो क्या है ए वाई को रिप्लेस, ए वाई को रिप्लेस कर दिया, ए की पावर वाई को रिप्लेस कर दिया डी से, तो ये होगा डी की, डी की पावर एन। यहाँ सिमिलरली अगर बी की पावर एक्स को हमने रिप्लेस कर दिया के से, तो के की पावर एम, तो बी एक्स वाई, ये हो गया हमारे पास। अब A M X K M D X B X Y, ये हमारे पास टोटल आ गया। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, A M X B M X, ये लिख सकते हैं हम A to the power X, sorry यहाँ से स्टार्ट करते हैं फिर से हम। ये हमारे पास यहाँ से हमने जो कंडीशन थी D to power N K to power M को हमने रिप्लेस जो किया था, जो कंडीशन आई थी हमारे पास इन कंडीशन से, इन कंडीशन से हमने इसको रिप्लेस कर दिया।
क्योंकि हमारे पास ये कुछ कंडीशंस आई थी जिनकी या फिर गिवन कंडीशन से ले सकते हैं, A to the power M B to the power N बराबर ये ले सकते हैं, या फिर हम यहाँ से कहें A B to the power N, A to the power N B to the power X बराबर क्या होता है, B to the power N A to the power M, ये होगा। तो यहाँ से हमने इसको रिप्लेस कर दिया। अब के की वैल्यू दोबारा से पुट कर दें तो के की वैल्यू क्या थी, बी की पावर एक्स, तो ये होगा बी की पावर एम एक्स और A to the power X Y, जब डी की वैल्यू पुट की तो ये फिर से बी की वैल्यू आ गई। तो ये हो गया ए एक्स की पावर एम, बी एक्स की पावर एम, ए वाई की पावर एन, बी वाई की पावर एन, ये लिख सकते हैं। या फिर इसको हम क्या लिख सकते हैं, क्योंकि टोटल पावर क्या है एम एम, तो इसको भी हम कम्यूटेटिव लॉ जो गिवन कंडीशन थी उसकी हेल्प से बी एक्स एन की पावर एम और ए एक्स की पावर एम, ये हो गया बी वाई की पावर एन और ए वाई की पावर एम, तो ये हो गया हमारे पास B M X A M X B N Y A N Y, तो ये हो गया हमारे पास। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं B M X A B N Y, अब इनको, इन दोनों को, इन दोनों को हम कम्यूटेटिव लॉ से चेंज कर रहे हैं, तो ये B M X B N Y dot A M X, ये हो गया ए एन वाई, तो यहाँ से हो गया B to the power M X plus N Y, क्योंकि ये जो टर्म थी हमारे पास फ्रेंड्स, ये जो टर्म थी ये हमने यहाँ से रिप्लेस की है, यहाँ से, तो ये यहाँ से रिप्लेस करने पे हमारे पास ये आ गया। तो ये हो गया हमारे पास B M X plus A N Y और ये हो गया ए डॉट ए की power M X plus N Y. तो बट ये क्या M X plus N Y बराबर क्या था वन, और M X plus N Y क्या था वन, तो ये हो गया बी डॉट ए। तो यहाँ से हमारे पास ए बी बराबर क्या आ गया, जब हम गिवन कंडीशंस का यूज कर रहे थे तो ए बी बराबर आ गया बी ए। तो यहाँ से कह सकते हैं जी जो है वो हमारे पास एक abelian group है। फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको यहाँ तक कोई डाउट हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरे WhatsApp जो है वो है nine four six zero six eight nine seven six one and mail I D है मेरी H I T E S H M double E N A nine seven eight five one at the rate gmail dot com. यहाँ पे भी कॉल कॉन्टेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे WhatsApp करना है, कॉल नहीं करना है। Thank you friends.